Jet engines लगभग एक century से aircrafts के सफल drivers रहे हैं। इस वीडियो में हम एक logical तरीके से jet engine के पीछे की technology को समझाएंगे। एक jet engine बहुत ही आसान principle का इस्तेमाल करके एक aircraft को आगे बढ़ाता है। वही principle जो हवा से भरे गुब्बारे को आगे बढ़ाता है। जी हां, Newton's third law of motion. जैसे हवा द्वारा produced reaction force गुब्बारा चलाती है, वैसे ही jet engine की tail पर high speed jet द्वारा produced reaction force इसे आगे बढ़ाती है। इसलिए jet engine का काम एग्जिट के समय एक high speed jet को प्रोड्यूस करना है। जेट की स्पीड जितनी ज्यादा होगी, थ्रस्ट फोर्स उतना ही ज्यादा होगा। थ्रस्ट फोर्स aircraft को आगे बढ़ाता है। इस तरह का हाई स्पीड एग्जॉस्ट टेक्निक्स के कॉम्बिनेशन से मिलता है। अगर आप एक हाई टेम्परेचर पर आने वाली हवा को हीट कर सकते हैं तो ये काफी एक्सपैंड करेगा और हाई वेलोसिटी जेट बनाएगा। इस पर्पस के लिए एक कंबशन चैम्बर का इस्तेमाल किया जाता है। कंबशन चैम्बर में फ्यूल का एक एटमाइज्ड फॉर्म जलाया जाता है। इफेक्टिव कंबशन के लिए मॉडरेटली हाई टेम्परेचर और प्रेशर पर हवा की आवश्यकता होती है। इस कंडीशन में हवा लाने के लिए कंप्रेसर स्टेजेस का एक सेट इस्तेमाल किया जाता है। कंप्रेसर के रोटेटिंग ब्लेड्स फ्लूइड और उसके तापमान में ऊर्जा जोड़ते हैं और प्रेशर एक लेवल तक बढ़ जाता है जो कंबशन को बनाए रखने के लिए सही है। कंप्रेसर को टरबाइन से घुमाव के लिए ऊर्जा मिलती है, जिसे कंबशन चैम्बर के ठीक बाद रखा जाता है। कंप्रेसर और टरबाइन एक ही शाफ्ट से जुड़े होते हैं। चैम्बर से निकलने वाली हाई एनर्जी टरबाइन ब्लेड्स को मोड़ देती है। आप देख सकते हैं कि टरबाइन ब्लेड्स में एक विशेष एयरफॉइल आकार होता है जो लिफ्ट फोर्स बनाता है और उन्हें मोड़ देता है। जैसे ही टरबाइन फ्लूइड एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है, उसका प्रेशर कम हो जाता है। इन स्टेप्स के माध्यम से हमने अपना गोल प्राप्त कर लिया है। इंजन के एग्जिट से एमिट होने वाली वास्तव में गर्म और हाई स्पीड वाली हवा निकली है। इंजन का केस आउटलेट के प्रति नैरो हो जाता है, जिसकी वजह से और भी अधिक जेट वेलोसिटी होती है। In short, compressor, combustion chamber और टरबाइन के सिंक्रोनाइज्ड ऑपरेशन से aircraft आगे बढ़ता है। मॉडर्न aircrafts टू स्पूल नामक कंप्रेसर टरबाइन अरेंजमेंट का थोड़ा बेहतर इस्तेमाल करते हैं। यहां दो इंडिपेंडेंट टरबाइन कंप्रेसर स्टेजेस का इस्तेमाल किया जाता है। आउटर कंप्रेसर टरबाइन का शाफ्ट इनर वन से ध्यान से गुजरता है।
आउटर टरबाइन एक कम एनर्जी फ्लूइड के अधीन है और इनर टरबाइन की तुलना में कम स्पीड पर चलता है। लो प्रेशर ब्लेड्स लंबे होते हैं। ये कम स्पीड जड़ से प्रेरित सेंट्रीफ्यूगल स्ट्रेस को कम करने में मदद करते हैं। इस प्रकार ब्लेड्स के जीवन में सुधार होता है। कुछ मॉडर्न aircrafts भी एक तीन स्पूल इंजन का इस्तेमाल करते हैं। अब तक हमने जिस इंजन के बारे में डिस्कस किया है, उसे स्पेसिफिकली turbo jet engine कहा जाता है। टर्बोजेट इंजन्स बहुत शोर करते हैं। लो प्रेशर स्पूल के साथ एक बड़े पंखे को फिट करके इस इंजन में एक रेवोल्यूशनरी सुधार किया गया था। इस तरह के इंजनों को टर्बोफैन इंजन्स कहा जाता है और लगभग हर कमर्शियल aircraft उन पर चलता है। एक turbo fan engine हवा की एक बड़ी मात्रा को बाईपास करता है। नैरोविंग बाईपास डक्ट बाईपास्ड हवा को एक अच्छी जेट वेलोसिटी प्रोवाइड करती है। एक turbo fan engine में थ्रस्ट फोर्स का अधिकांश भाग पंखे की reaction force से आता है। इसके अलावा पंखे अधिक हवा को सक करके एयरफ्लो में सुधार करते हैं। इस प्रकार ये थ्रस्ट को बेहतर बनाने में मदद करता है। इसका मतलब है थोड़ा अधिक इंजन के खर्च के साथ हाई थ्रस्ट क्रिएशन। यही कारण है कि turbo fan engine ज्यादा फ्यूल इकोनॉमिकल है। jet engine के द्वारा होने वाला शोर एग्जिट जेट वेलोसिटी पर अत्यधिक निर्भर है, क्योंकि एक टर्बोफैन में बाईपास्ड की ठंडी हवा गर्म हवा के साथ मिलती है, इसलिए आउटलेट वेलोसिटी को एक सीमा के भीतर रखना पॉसिबल है। इस प्रकार ये शोर की समस्या पर काबू पा लेता है। क्वाइटर एग्जॉस्ट और बेहतर फ्यूल इकोनॉमी के साथ turbofan engine aircraft propulsion systems श्रेष्ठ है। हमें उम्मीद है कि आपको जेट इंजन्स के काम का अच्छा परिचय मिला होगा। कृपया patreon.com पर हमारा समर्थन करें ताकि हम अपने सभी अंग्रेजी वीडियो हिंदी में डब कर सकें। धन्यवाद।